Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम आईदृष्टि का पार्ट फोर कवर कर रहे हैं और ये जो पार्ट फोर वाला है, ये पिछली वाली जो आईदृष्टि आई थी उसमें भी ये पार्ट फोर वाला चीज़ें थी, लेकिन अब ये वाला जो नई वाली दृष्टि आई है उसमें भी कुछ चीज़ें जो काफ़ी पुरानी हैं वो पार्ट फोर में है, तो इसको कवर कर लेते हैं। और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं क्योंकि एक साल के Current Affairs लगभग UPPCS में आते हैं, तो वो सब इसमें आ जाएंगे और इसी में जो है राष्ट्रीय वाला पूरा खत्म हो जाएगा जो राष्ट्रीय Current Affairs दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करेंगे। ये सभी नोट्स वगैरह के लिए आप UPPCS RO ARO या कंबाइंड पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए नंबर दिया हुआ है, इस पर व्हाट्सएप करेंगे तो ग्रुप की डिटेल्स आपको भेज दी जाएगी, इसको प्रॉपरली पढ़कर ज्वाइन कर सकते हैं। Current Affairs वगैरह मंथली वाले भी आईदृष्टि, घटनासार या फिर बाकी के जो सब्जेक्ट वाइज नोट्स हैं, टेस्ट हैं, वो सब आपको उसमें मिल जाएंगे। UPPCS RO ARO और जो कंबाइंड पेड ग्रुप, अभी तीन ग्रुप चल रहे हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। और इसको बहुत ही शॉर्ट करके जितनी चीज़ें पूछी जाती हैं जो एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल रहती हैं पूरा कवर किया गया है। तो वीडियो को अभी से लाइक वगैरह कर दिया करिए क्योंकि इससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि पसंद आ रही हैं चीज़ें। और कमेंट सेक्शन में बताइएगा पढ़ने के बाद कि आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है। अब सबसे पहला है यहाँ पर स्वच्छ सर्वेक्षण 2023। जब भी ये एग्ज़ाम होता है एक क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर रहता है, तो इसको अच्छे से देख लीजिए। एट्थ ये एडिशन है इसका, आठवां संस्करण है। इसकी घोषणा की गई 11 जनवरी को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। और टोटल इस बार इस सर्वेक्षण में 4477 शहरों को शामिल किया गया है। टोटल शामिल शहर 4477। और इसमें श्रेणियां कुछ बनाई जाती हैं, तो एक लाख से प्लस जनसंख्या वाली श्रेणी में शीर्ष पे कौन-कौन से यहाँ पर शहर हैं और इनको अरेंज करने को भी पूछा जाता है। तो इस बार फर्स्ट पे दो सिटीज़ हैं, एक तो इंदौर जो कि हमेशा रहता है, लगातार सातवीं बार पहले नंबर पर है, दूसरा सूरत भी पहले नंबर पर है। तो इंदौर और सूरत पहले नंबर पे हैं। इसके अलावा फिर थर्ड पे आता है नवी मुंबई महाराष्ट्र का, फिर आता है विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश का, फिर आता है भोपाल मध्य प्रदेश का। लगभग यहाँ तक तो आपको याद ही होना चाहिए, पूछ लिया जाता है या अरेंज करने को आ जाता है, या इस तरह से भी क्वेश्चन आता है कि शीर्ष दस में कौन शामिल नहीं है, तो उस केस में आपको ये पूरा पढ़ना पड़ेगा। इंदौर, फिर सूरत, नवी मुंबई, विशाखापत्तनम, भोपाल, विजयवाड़ा, फिर नई दिल्ली, तिरुपति, ग्रेटर हैदराबाद और पुणे। ये दिमाग में होना चाहिए कि शीर्ष दस में ये सभी हैं। अब ये जितनी भी श्रेणियां दी हैं इसमें यूपी के शीर्ष यहाँ पे दिए गए हैं। तो यूपी में जो है नोएडा पहले नंबर पे आता है। यूपी में जो स्वच्छता में है सबसे साफ जो है नोएडा है, लेकिन ओवरऑल में ये चौदहवें नंबर पर है। अब यूपी के से जब क्वेश्चन आएगा यूपी Current Affairs से, तो इनको अरेंज करने को दे दिया जाएगा, या फिर नोएडा की कौन सी रैंकिंग है, तो ओवरऑल में चौदह रैंकिंग है, बस यूपी में फर्स्ट है, क्योंकि यूपी में फर्स्ट है इसलिए इसकी ओवरऑल रैंकिंग पूछी जा सकती है। नोएडा के बाद नंबर आता है गाजियाबाद का, फिर अलीगढ़ का नंबर आता है, और यहाँ पर वाराणसी का नंबर देख लीजिए, हमेशा वाराणसी जो है सबसे साफ वाले में रहता है, लेकिन वाराणसी जो है फोर्थ हब हो गया है, फोर्टी वन इसकी जो है ओवरऑल में फोर्टी वन है, वैसे नोएडा, गाजियाबाद और अलीगढ़ के बाद आता है ये। फिर यहाँ पर फोर्टी फोर है वाराणसी के बाद लखनऊ फोर्टी फोर नंबर पे, फिर फिरोजाबाद आता है और प्रयागराज आता है। ये यूपी के शीर्ष हैं, नंबर वन पे नोएडा है। नेक्स्ट बात करेंगे अब अभी जो हमने देखा था इंदौर, सूरत, ये सब एक लाख प्लस जनसंख्या वाली श्रेणी थी। अब यहाँ पे जो देखना है एक लाख से कम जनसंख्या वाली श्रेणी में पहले नंबर पर कौन है, तो सासवड़ है जो कि महाराष्ट्र का है। फिर सेकंड पे पाटन है जो कि मध्य प्रदेश, यहाँ पर छत्तीसगढ़ का है, पाटन एनपी है, ये पूरा नाम इसका पाटन एनपी जो कि छत्तीसगढ़ का है। इसमें बस पहला याद रखिए कि सासवड़ जो है एक लाख से कम श्रेणी में पहले नंबर पर है और ये कहाँ का है, तो ये महाराष्ट्र का है। नेक्स्ट एक चीज़ जो आ, सबसे स्वच्छ छावनी कौन सी है, छावनी वाला जो कैंट एरिया होता है वो महू सबसे स्वच्छ छावनी है मध्य प्रदेश की। और यहाँ पर एक और पुरस्कार दिया जाता है सर्वश्रेष्ठ सफाई मित्र सुरक्षित शहर, तो सर्वश्रेष्ठ सफाई मित्र का जो पुरस्कार मिला है वो चंडीगढ़ को मिला है। इसके अलावा कचरा मुक्त की फाइव स्टार रेटिंग जो मिली है वो नोएडा को मिली है, फाइव स्टार रेटिंग मिली है नोएडा को कचरा मुक्त सिटीज़ में। अब 2024 के लिए जो स्वच्छ भारत मिशन गीत है वो गीत कौन सा है 2024 के लिए, इस साल के लिए, तो नया संकल्प है नया प्रकल्प है, ये गीत है इस बार का। इसके गायक हैं कैलाश खेर, जो कि पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। नया संकल्प है नया प्रकल्प है, गायक कैलाश खेर। नेक्स्ट है यहाँ पर जो राज्य हैं, जितने भी राज्य हैं उनमें सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा है, किसको रैंकिंग मिली है, तो महाराष्ट्र नंबर वन पे है, सेकंड पे है मध्य प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़ का नंबर है, फिर उड़ीसा, उसके बाद तेलंगाना। अब यूपी का कोई भी एग्जाम देना है तो यूपी का भी पता होना चाहिए, तो यूपी जो है नौवें नंबर पर है, नाइन्थ इसका नंबर है। पहले पे महाराष्ट्र, सेकंड पे मध्य प्रदेश है। और यहाँ पर जो गंगा शहर है उनका अलग श्रेणी बनाई हुई है, तो शीर्ष पाँच गंगा नगर कौन है स्वच्छता में, तो गंगा नगरों में नंबर वन पे आ जाता है वाराणसी। गंगा नगरों में नंबर वन वाराणसी है, सेकंड पे प्रयागराज है, थर्ड पे बिजनौर है, उसके बाद चौथे नंबर पे हरिद्वार है, फिर कन्नौज है। अब ये देख लीजिएगा, मतलब यही मानना पड़ेगा आपको, आपको देखने में कैसा भी लगे, लेकिन शीर्ष पे पहले नंबर पे है वाराणसी, उसके बाद प्रयागराज है, फिर बिजनौर, फिर बाद में सबसे यहाँ पर चौथे नंबर पे आ आता है हरिद्वार। शीर्ष तीन पे यूपी के ही हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे अब पीएम जनमन एक योजना है, एक अभियान है, और ये क्या है, तो प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान। इसकी शुरुआत 15 नवंबर 2023 को की गई। ये डेट इंपॉर्टेंट है 15 नवंबर, क्योंकि इसी दिन जनजातीय गौरव दिवस होता है और उसी उसी के अवसर पर जो है इसको, इस अभियान को लॉन्च किया गया है, जनमन अभियान। कहाँ से, तो खूंटी झारखंड से। 15 नवंबर को झारखंड का स्थापना दिवस भी होता है। 15 नवंबर सन 2000 को बिहार से अलग होकर झारखंड बना था और उसी दिन बिरसा मुंडा का बर्थडे भी होता है, तो उसको जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो ये महाअभियान है इसमें 75 पीवीटीजी समुदाय के विकास पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। पीवीटीजी जो होते हैं वो पर्टिकुलरली वनरेबल जो ग्रुप होते हैं, जैसे संवेदनशील जनजातीय जो समूह होते हैं, विशेष रूप से संवेदनशील जनजातीय समूह, उनके विकास पर यहाँ पर काम किया जाएगा। 75 ऐसे चूज़ किए गए हैं समूहों को।
और इसके तहत जो है नौ मंत्रालय के माध्यम से ग्यारह महत्वपूर्ण क्षेत्रों, जिसमें पक्का घर, सड़क, पाइप जल, पाइप से जो जल आता है, ऐसे करके ग्यारह क्षेत्रों को कवर किया गया है और नौ मंत्रालय इसके लिए काम करेंगे। और ये जो है पीवीटीजी जो समुदाय है उसका कल्याण के लिए यहाँ पर काम किया जाएगा। और पीवीटीजी की हंड्रेड परसेंट सभी योजनाओं तक पहुँच हो, ये भी इसमें सुनिश्चित किया जाएगा जनमन प्रोग्राम में। और इस मिशन के लिए जनमन, पीएम जनमन मिशन के लिए चौबीस हज़ार एक सौ पाँच करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं, जो कि दो हज़ार तेईस चौबीस से लेकर दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक के लिए किए गए हैं। और इस साल में तेईस चौबीस में ये भी चीज़ याद रखिए कि इस बार वाला जो बजट था तेईस चौबीस वाला, उसमें पीवीटीजी ग्रुप के लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए रखे गए थे। और ये इंपॉर्टेंट है कि कितना इस बार के बजट में था, जो तेईस चौबीस वाला बजट था। ये, ये जो है आर ओ आर ओ के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। अगर UPPCS के एग्जाम के लिए तो चौबीस वाला बजट आएगा। अब एक यहाँ पर नमो ड्रोन दीदी योजना, नमो ड्रोन दीदी योजना ये कब आई थी? तो उनतीस नवंबर दो हज़ार तेईस, उनतीस नवंबर दो हज़ार तेईस को इसको लॉन्च किया गया था। और इसके तहत प्रधानमंत्री किसान ड्रोन सुविधा एक शुरू, शुरू की गई है, जो कि तीस नवंबर अगले दिन, मतलब जब नमो ड्रोन दीदी योजना चालू हुई उनतीस नवंबर को, उसके अगले दिन जो है प्रधानमंत्री महिला किसान ड्रोन का शुभारंभ किया गया। और इसके तहत कृषि ड्रोन दिए जाएंगे पंद्रह हज़ार महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप को, ये जो है वितरण किया जाएगा ड्रोन का, और प्रशिक्षण भी उनको दिया जाएगा, जिससे जो है उर्वरक छिड़काव वगैरह में आसानी हो और महिलाएं जो है इस फील्ड में आगे आ सके। तो उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा कि कृषि क्षेत्र में वो ड्रोन वगैरह उड़ा सके और उसके थ्रू जो है सशक्तिकरण उनका हो सके, जो वित्तीय और वैसे भी सामाजिक सशक्तिकरण। और इसमें जो है प्रशिक्षित महिलाओं को क्या कहा जाएगा, जो जिनको प्रशिक्षण मिला, मिला रहेगा ड्रोन चलाने का, उनको ड्रोन दीदी कहा जाएगा, ड्रोन दीदी। तो कैसे कितने जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप को चुना गया है इसके लिए, तो पंद्रह हज़ार। इसमें लागत कितनी आएगी नमो ड्रोन दीदी जो, जो योजना है, तो बारह सौ इकसठ करोड़ रुपए की लागत आएगी, चौबीस पच्चीस से लेकर पच्चीस छब्बीस तक एक साल के लिए बारह सौ इकसठ करोड़ रुपए इसके लिए रखे गए हैं। और इसके अलावा अगर उर्वरक उत्पादन की बात किया जाए तो इसमें भारत का स्थान सेकंड है, दूसरे नंबर पर है। और उत्पादन तो सेकंड नंबर पे होता है, लेकिन इतना उत्पादन होने के बाद भी जो है भारत को इतना उर्वरक आयात करना पड़ता है, इंपोर्ट करना पड़ता है कि इंपोर्ट में भी, उर्वरक इंपोर्ट में भी भारत दूसरे नंबर पे है। तो ये जो नमो ड्रोन दीदी योजना है, इसके तहत जो है उर्वरक छिड़काव को बढ़ावा दिया जाएगा। उसका जो है, जो है छिड़काव में जो है तरल छिड़काव जिसको कहा जाता है कि कम उसका यूज़ हो, कंजम्पशन कम हो, इस पर भी जोर दिया जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, पांच राज्यों में अभी विधानसभा चुनाव हुए, सबके परिणाम तीन दिसंबर को जारी हुए। कई बार ये Current Affairs हम कवर कर चुके हैं, घटनासार वगैरह में भी कर चुके हैं। और यहाँ पर राज्य और विधानसभा सीट और मुख्यमंत्री जरूर याद होना चाहिए। तो तेलंगाना जो है यहाँ पर कांग्रेस की जीत हुई है, एक सौ उन्नीस सीटें थी यहाँ पर। विधानसभा सीटें पूछी जा सकती हैं, जो भी रिसेंट चुनाव होते हैं उसमें विधानसभा सीट जरूर पूछी जाती है या मैचिंग में आती है। तो एक सौ उन्नीस सीट थी यहाँ पर, या फिर अरेंज करने को आ जाएगी कि बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में अरेंज करिए। तो यहाँ पर एक सौ उन्नीस सीट, मुख्यमंत्री बने रेवंत रेड्डी कांग्रेस के। फिर राजस्थान में बीजेपी गवर्नमेंट बनी है, दो सौ सीट है यहाँ पर विधानसभा की, लेकिन चुनाव एक सौ निन्यानबे पर हुआ है। मुख्यमंत्री बने हैं भजन लाल शर्मा।
और मध्य प्रदेश में बीजेपी गवर्नमेंट बनी है, 230 सीट है मध्य प्रदेश में, डॉक्टर मोहन यादव जो है यहाँ पे मुख्यमंत्री बने हैं। छत्तीसगढ़ में भी बीजेपी की गवर्नमेंट बनी है, 90 सीट है छत्तीसगढ़ में, विष्णुदेव साय यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं और ये छत्तीसगढ़ के जो है चौथे मुख्यमंत्री। छत्तीसगढ़ की स्थापना सन 2000 में हुई थी, ये आपको पता ही होगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे मिजोरम। मिजोरम में जो है जोरम पीपुल्स पार्टी की जो है आ, सरकार बनी है, 40 सीट है मिजोरम में और यहाँ के जो मुख्यमंत्री बने हैं लाल दुहोमा बने हैं, लाल दुहोमा। नेक्स्ट यहाँ पर ये जो चुनाव हुए थे इसमें छत्तीसगढ़ के चुनाव में एक मैस्कॉट भी था, शुभंकर भी था। ये क्या था? तो चुनई चुनई पूछा जा सकता है, चुनई चुनई कहाँ के चुनाव का जो है शुभंकर था? तो छत्तीसगढ़ के चुनाव का। इसके अलावा विष्णुदेव साय जो कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने हैं, ये पहले आदिवासी मुख्यमंत्री हैं वहाँ के। फिर छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये हैं अरुण साव और विजय शर्मा। मुख्य उप मुख्यमंत्री इतना नहीं पूछा जाता है, फिर भी एक बार देख लीजिए, अरुण साव और विजय शर्मा। और मध्य प्रदेश के उप मुख्यमंत्री कौन बने? जगदीश देवड़ा और राजेंद्र शुक्ला। ये दोनों चीज़ आप मिस भी कर देंगे तो भी चलेगा, मुख्यमंत्री जरूर याद होने चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे 370 जो अनुच्छेद था जिसको निरस्त कर दिया गया था 5 अगस्त सन 2019 को, और इसके तहत जो 370 तो निरस्त किया ही गया था, 35 ए भी निरस्त किया गया था जो जम्मू कश्मीर के लिए था। तो इसको निरस्त का फैसला इसका बरकरार रखा है सुप्रीम कोर्ट ने। 11 दिसंबर 2023 को फिर से जो इसके निरस्त के बारे में जो जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया उसमें कहा था कि 370 का निरस्त होना बरकरार रहेगा। और इसमें अध्यक्षता किसने की थी? तो 5 सदस्यीय पीठ थी, अध्यक्षता की थी इस पीठ की डी वाई चंद्रचूड़ ने, जो सुप्रीम कोर्ट की जजों की पीठ थी उसने। नेक्स्ट बात करेंगे जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक अभी 2023 आया है। इसमें जो है कौन से आरक्षण विधेयक का यहाँ पे संशोधन किया गया है? तो 2004 का जो विधेयक था, अधिनियम था, उस पर इसमें संशोधन किया गया है। और एक शब्द यहाँ पर जोड़ा गया है, कमजोर और वंचित वर्ग की जगह पर जो शब्द लिखा गया है अन्य पिछड़ा वर्ग। पहले लिखा था उसकी जगह पर कमजोर और वंचित वर्ग, अब उसकी जगह पर अन्य पिछड़ा वर्ग आ गया है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है और ये भी याद रखिएगा किसमें संशोधन हुआ है, तो 2004 के अधिनियम में भी संशोधन किया गया है। अगला है यहाँ पर जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक 2023 एक आया है और इसमें जो है 2019 में जो पुनर्गठन अधिनियम आया था जिसके तहत जो है इसका पुनर्गठन किया गया था उसमें संशोधन किया गया है। और इसके तहत जम्मू कश्मीर विधानसभा में सीटों की संख्या 107 से बढ़ाकर 114 कर दी गई है। विधानसभा की सीटों की संख्या जम्मू कश्मीर में 114 कर दी गई है। और इसमें एक चीज़ सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, जो पीओके वाला क्षेत्र है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो है, उसके लिए भी 24 सीटें आरक्षित की गई हैं। तो ये याद रखिएगा पीओके के लिए कितनी आरक्षित की गई हैं, 24 सीटें। एससी के लिए 7 सीटें आरक्षित हैं और एसटी समुदाय के लिए 9 सीटें, एससी के लिए 7, एसटी के लिए 9 सीटें आरक्षित की गई हैं जम्मू कश्मीर में। अब जम्मू कश्मीर जो है काफ़ी चर्चित रहता है और इसके बारे में जो भी चेंजेस वगैरह होते हैं अभी जो है ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे मेरा युवा भारत युवाओं हेतु एक स्वायत्त निकाय है मेरा युवा भारत, और इसका शुभारंभ जो है शुरू किया गया था इसको 31 अक्टूबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, और एकता दिवस होता है 31 अक्टूबर को, उसी दिन मेरा युवा भारत को शुरू किया गया है। एक तरह का एक निकाय है, एक संस्था टाइप का है ये, और इसमें जो है युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा इसको स्थापित किया गया है और ये एक फिटिकल मंच है। फिटिकल मतलब फिजिकल प्लस डिजिटल, यहाँ पर फिजिकल और डिजिटल दोनों की बात की जाएगी। इसमें युवाओं को सक्रिय किया जाएगा, मतलब उनका देश की प्रगति में योगदान सक्रिय रूप से हो सके, उसी के लिए है मेरा युवा भारत। 31 अक्टूबर को इसको लॉन्च किया गया था, ये याद रखिएगा। किस मंत्रालय के द्वारा? तो युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट है, आज़ादी के अमृत महोत्सव का समापन कब हुआ आधिकारिक रूप से? तो 31 अक्टूबर 2023 को इसका समापन हुआ है। और किस प्रोग्राम से इसका समापन हुआ है? तो मेरी माटी मेरा देश अभियान के जो कलश यात्रा समारोह था उसी के समारोह के बाद जो है इसका जो है समापन हो गया है। और आज़ादी का अमृत महोत्सव जो पचहत्तर साल हो गए हैं हमारी आज़ादी के, इसलिए मनाया जा रहा है। और अमृत महोत्सव की आधिकारिक शुरुआत कब हुई थी? तो 12 मार्च 2021 से इसकी शुरुआत हो गई थी। 2021 से 12 मार्च 2021 को हम जब 75 साल हमारी आज़ादी के उसी साल 21 को हुए थे, तो उसी बार से ही शुरुआत हुई थी और अभी तक चल रहा था ये 31 अक्टूबर 2023 तक। और मेरी माटी मेरा देश के साथ ये समाप्त हुआ है। और इसमें जो है ये जो पूरा अमृत महोत्सव वाला टाइम पीरियड था, इसमें जो उत्कृष्ट प्रदर्शन वाले राज्य थे, नंबर वन पे किसने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया? तो जम्मू कश्मीर ने पहले नंबर पर, उसके बाद गुजरात आता है, फिर हरियाणा और राजस्थान। पहले नंबर पर जम्मू कश्मीर का प्रदर्शन रहा है अमृत महोत्सव के दौरान। और अमृत महोत्सव के दौरान कौन से मंत्रालय का सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा है? तो विदेश मंत्रालय का। सेकंड पे रक्षा मंत्रालय आता है, फिर रेल मंत्रालय और शिक्षा मंत्रालय। नंबर वन पे विदेश मंत्रालय रहा इस टाइम पीरियड के दौरान। फिर 31 अक्टूबर को कर्तव्य पथ पर जो है अमृत महोत्सव स्मारक का भी शिलान्यास किया गया था। ये जब जिस दिन ये लास्ट था उसी दिन जो है अमृत महोत्सव स्मारक भी बनाया गया था, उसका शिलान्यास शिलान्यास किया गया था। इसके अलावा अब मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम क्या है? तो 9 अगस्त से 31 अक्टूबर 2023 तक ये कार्यक्रम चला था और इसकी टैगलाइन थी मिट्टी को नमन वीरों को वंदन। जो हमारे शहीद वगैरह हैं उनको उनके याद के लिए जो है कार्यक्रम चलाया गया था मेरी माटी मेरा देश। और इसको कौन चला रहा था? तो केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय, इसके अलावा संस्कृति मंत्रालय, दोनों ने मिलकर इसको जो है इस कार्यक्रम को चलाया था, मेरी माटी मेरा देश। नेक्स्ट है नमो भारत ट्रेन, जो भारत की पहली रैपिड रेल सेवा है और इसका जो है नाम है R R T S, regional rapid transit system. इसके तहत जो है दिल्ली एनसीआर वाले जो एरिया है उसको आसपास के राज्यों से कनेक्ट किया जाएगा। तो इसका उद्घाटन किया गया है 20 अक्टूबर 2023 को और ये ट्रेन शुरू हो गई 21 अक्टूबर को, लेकिन ये उद्घाटन किया गया था 20 अक्टूबर को। और पहला जो इसका खंड है, पहला जो इसका स्टेज है, मतलब सत्रह किलोमीटर का जो पूरा ट्रैक है, इसको लॉन्च कर दिया गया है, इसको मतलब शुरू कर दिया गया है। साहिबाबाद से दुहाई डिपो तक ये शुरू हुआ है और दोनों जो स्टेशन कहाँ पर हैं? तो गाजियाबाद में है। टोटल इसकी लंबाई रहेगी 180 किलोमीटर। अभी जो है 17 किलोमीटर का शुभारंभ किया गया है 20 अक्टूबर 2023 को। और क्या है ये आरआरटीएस। और ऐसे बहुत सारी जगहों को जैसे आसपास की जो राज्य हरियाणा, राजस्थान वगैरह को दिल्ली से कनेक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश का जलीय जीव किसको घोषित किया गया है? तो गंगा डॉल्फिन को 6 अक्टूबर 2023 को। 2009 में गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जीव का दर्जा मिला था और आधिकारिक रूप से इसको अधिसूचित कब कर दिया गया था? ये एक चीज़ याद रखिएगा, जलीय जीव का दर्जा इसको 2009 में मिला था और इसको अधिसूचित किया गया था 2010 में। तो कहीं 2009 लिखा रहता है, कहीं 2010, इसमें बिल्कुल भी कन्फ्यूजन यहाँ पर जलीय जीव की दर्जा की बात की जा रही है। अगर अधिसूचित, अधिसूचित आएगा उसमें तो 2010 हो जाएगा ये। और अब पूछा जा सकता है कि यहाँ पे तो ये तो राष्ट्रीय वाली, राष्ट्रीय जलीय जीव की बात की जा रही थी, यूपी ने अभी इसको जलीय जीव घोषित कर दिया है 6 अक्टूबर 2023 को। और आईयूसीएन की लिस्ट, लिस्ट में जो है इंडेंजर्ड कैटेगरी में है, संकटग्रस्त श्रेणी में है ये गंगा डॉल्फिन। और साइट्स के परिशिष्ट वन में, अपेंडिक्स वन में इसको रखा गया है, तो ये दोनों याद रखेगा, स्टेटमेंट बन सकता है UPPCS में। गंगा डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो प्लेटनिस्टा गैंगेटिका इसका वैज्ञानिक नाम है। इसके अलावा एक और राज्य मछली चर्चा में रही थी, घोल मछली, जो कि गुजरात ने इसको अपनी राज्य मछली घोषित किया है, इसको गोल्डफिश भी कहा जाता है। और विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये बिहार में स्थित है, भागलपुर में है बिहार के। इसके अलावा राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो पाँच अक्टूबर को मनाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल, ये एक चलाई जा रही है किसके द्वारा? तो ये केंद्रीय आयुर्वे-, आयुर्वेदीय विज्ञान अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के द्वारा ये चलाई जा रही है। आयुर्वेदीय विज्ञान अनुसंधान परिषद नई दिल्ली के द्वारा इसको नवंबर 2023 में शुरू किया गया है और इसका उद्देश्य है आयुर्वेद में नवाचार करना। तो ये नैपुण्य से आप समझ सकते हैं, नवाचार करना आयुर्वेद में, बस सीधा सा ये जान लीजिए। नेक्स्ट है भारतीय, भारतीय भेषज संहिता आयोग, इसको पीजीडी का ये सदस्य बना गया है। हमारा जो भारतीय भेषज संहिता आयोग है ये पीजी, पीडीजी का सदस्य बन गया है। तो पीडीजी क्या चीज़ है पूछा जा सकता है, तो फार्माकोपिकल डिस्कशन ग्रुप, तो ये एक डिस्कशन ग्रुप है और इसकी बैठक अभी इस बार जो है हैदराबाद में हुई थी तीन से चार अक्टूबर के बीच में। वहीं पे भारतीय भेषज संहिता आयोग को इसमें शामिल कर दिया गया है। इस ग्रुप में भारत का जो भेषज संहिता आयोग है इसको शामिल कर लिया गया है। इससे क्या होगा तो केंद्रीय, इससे जो है विश्व स्तरीय फार्मास्यूटिकल उत्पाद तैयार हो सकेंगे भारत के लिए। भारत को मतलब फार्मास्यूटिकल में थोड़ा सा सहयोग मिल जाएगा। और ये जो भेषज संहिता आयोग है ये केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय का एक स्वायत्त संस्थान है जो कि अब पीडीजी का सदस्य बन गया है। नेक्स्ट बात करेंगे समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय कहाँ पे बनाया गया है? तेलंगाना में इसको बनाया जाएगा। केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2009 में इसके लिए संशोधन किया गया है। केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम सन 2009 में इसके लिए संशोधन किया गया है। और समक्का सरक्का जो है एक, एक मेला भी लगता है तेलंगाना में, जो कि कोया जनजाति के द्वारा ये लगाया जाता है मेला। और समक्का सरक्का क्या है तो माँ बेटी का एक विद्रोह हुआ था, काकतीय शासकों के जब टैक्स लगा रहे थे काकतीय शासक, उसी टाइम पे इन माँ बेटी का समक्का सरक्का माँ बेटी का विद्रोह हुआ था और उसी की याद में मेला लगता है, उसी की याद में जनजातीय विश्वविद्यालय भी बन रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे, पूछा जा सकता है ये समक्का सरक्का किस, किन शासकों से संबंधित है या किस राजवंश से संबंधित थे, तो ये काकतीय शासकों से संबंधित ये घटना है।
ट्रैवल फॉर लाइफ ये एक मिशन है, ट्रैवल फॉर लाइफ, और मिशन लाइफ के अंतर्गत ये आता है। मिशन लाइफ जो है इसको कब शुरू किया गया था? तो मिशन लाइफ को 20 अक्टूबर 2022 को स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी से इसको शुरू किया गया था, गुजरात से, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी गुजरात से इसको शुरू किया गया था मिशन लाइफ को। और अब अब जो लॉन्च किया गया है वो है ट्रैवल फॉर लाइफ। इसको 27 सितंबर 2023 को विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर इसको जो है भारत मंडपम नई दिल्ली से लॉन्च किया गया है ट्रैवल फॉर लाइफ को। और ये जो है केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन जो है UNWTO और UNEP यानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम UNEP, इन तीनों की भागीदारी से इसको जो है लॉन्च किया जा रहा है ट्रैवल फॉर लाइफ। हमारा जो मंत्रालय है जलवायु वाला उसका वो, और WTO जो है पर्यटन वाला और UNEP जो है पर्यावरण वाला, तीनों ने मिलकर ये ट्रैवल फॉर लाइफ को 27 सितंबर 2023 को लॉन्च किया है। किस मिशन के अंतर्गत? तो मिशन लाइफ के अंतर्गत, जो कि 2022 का मिशन है। नेक्स्ट यहाँ पर ये जो ट्रैवल फॉर लाइफ है इसके दो स्रोत हैं, दो इसके जो घटक हैं। पहला स्वच्छता के लिए ट्रैवल फॉर लाइफ, दूसरा ग्रामीण पर्यटन के लिए ट्रैवल फॉर लाइफ। अभी ये जो है इसे, ये जो ट्रैवल फॉर लाइफ है आठ केंद्रीय विषय इसके होंगे। एक तो ऊर्जा की बचत इस, इसमें बात की जाएगी, जल की बचत, सिंगल यूज प्लास्टिक का बहिष्कार, अपशिष्ट को कम करना, स्थानीय व्यवसायों और समुदायों का सशक्तिकरण, स्थानीय संस्कृति और धरोहर का सम्मान, ये सब इसमें शामिल होंगे। इसके अलावा स्थानीय खाद्य पदार्थों का सेवन, प्राकृतिक धरोहर का संरक्षण। मतलब टोटल जो इसमें बात की गई है ट्रैवल फॉर लाइफ में कि आप हर जगह घूमिए, लेकिन वहाँ के स्थानीय चीज़ों को भी इंपॉर्टेंस दीजिए जहाँ आप घूमने जा रहे हैं, और वहाँ के पर्यावरण का भी ख्याल रखिए। टोटल ये बात है। नेक्स्ट बात करेंगे, पर्यटन एक प्रतियोगिता भी हुई थी, पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता। इसमें पाँच गाँवों को गोल्ड मिला, दस गाँवों को रजत मिला यानी सिल्वर, और बीस गाँवों को कांस्य पदक मिला है। तो यहाँ पर गोल्ड वाला याद रखिए, पाँच गोल्ड में नंबर वन पे दावर को मिला है गोल्ड, जो कि जम्मू कश्मीर का है। इसके अलावा सरमोली फिर जो कि उत्तराखंड का है, रेइक जो कि मिजोरम का है, कंथाल्लूर जो कि केरल का है, और मंडला जो कि मध्य प्रदेश का गाँव है। तो ये जो है दावर इसमें जरूर याद रखिएगा, दावर को जम्मू कश्मीर का गाँव है, इसको पर्यटन क्षेत्र में गोल्ड मिला है। तो ये पाँच हैं जिसको गोल्ड मिला है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड, ये क्या है? तो एन सी ओ एल द्वारा आयोजित एक संगोष्ठी में जैविक पदार्थों को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह द्वारा भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड, ये जो है ये वाला ब्रांड जो है छः उत्पादों को जारी किया गया है, छः उत्पादों के लिए ये ब्रांड जारी किया गया है। अब ये जो है एक चीज़ याद रखिए कि ये जो बेसिकली ये है कि जो जैविक उत्पाद हैं उनको बढ़ावा देने की बात की जा रही है, उन्हीं को ब्रांडिंग दी गई है। ऐसे छः उत्पाद जैविक उत्पाद हैं जिनको ब्रांडिंग दी गई है भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड नाम से। और ये जो अब यहाँ पे ये चीज़ पूछा जा सकता है कि एन सी ओ एल क्या है, तो राष्ट्रीय सहकारी ऑर्गेनिक्स लिमिटेड इसको कहा जाता है। इसका गठन 11 जनवरी 2023 को हुआ था, जो पच-, ग्यारह जनवरी दो हज़ार तेईस को इसका गठन हुआ था, और इसका पंजीकरण जो सोसाइटी एक्ट है उसके तहत जो पंजीकरण हुआ था वो 25 जनवरी को हुआ था। बस ये याद रखिए कि एन सी ओ एल कब स्थापित हुआ था, जनवरी 2023 में।
और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो आनंद गुजरात में। बस इतना याद रखना है। और ये क्या कर रहा है? तो ये जैविक उत्पादों को इसके तहत जो है ब्रांडिंग उनकी की जा रही है। किस नाम से? भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड के नाम से। नेक्स्ट बात करेंगे एकात्मकता की मूर्ति यानी स्टैच्यू ऑफ वननेस, ये किसकी प्रतिमा है? तो आदि शंकराचार्य की ये प्रतिमा है और इसकी लंबाई है 108 फीट, जो कि वॉकिंग मुद्रा में, चलती हुई मुद्रा में कांसे से बनी हुई है। कहाँ पे ये वन, स्टैच्यू ऑफ वननेस का अनावरण किया गया है? तो ओंकारेश्वर मध्य प्रदेश में, और शिवराज सिंह चौहान के द्वारा इसका अनावरण किया गया था। और वहीं पे जो है एक अद्वैत लोक संग्रहालय का भी शिलान्यास किया गया है। अद्वैत लोक संग्रहालय पूछा जा सकता है, चर्चित रहा है, कहाँ पर स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में है और ओंकारेश्वर में। और आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो कालरी ग्राम केरल में हुआ था। और आदि शंकराचार्य ने चार मठ स्थापित किए थे, श्रृंगेरी, पुरी, द्वारका और बद्रीनाथ में। अभी ये चीज़ याद रखिएगा, वननेस किसकी मूर्ति है? तो आदि शंकराचार्य की। 108 फीट ऊंची, वॉकिंग मुद्रा में है, चलती हुई मुद्रा में है, टहलने वाली मुद्रा में, कांसे से बनी हुई है। नेक्स्ट एक और प्रतिमा चर्चा में रही थी बी आर अंबेडकर की 19 फीट की प्रतिमा का अनावरण मेरीलैंड अमेरिका में किया गया था। इसको स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी क्या कहा जाता है। और ये जो है हैदराबाद की अंबेडकर प्रतिमा की रेप्लिका है, मतलब उसी की प्रतिकृति है जो कि मेरीलैंड अमेरिका में लगी लगी है। तो पूछा जा सकता है कि बी आर अंबेडकर की प्रतिमा अभी हाल ही में कहाँ पे, मतलब भारत के अलावा भारत से बाहर कहाँ पे स्थापित की गई है? तो मेरीलैंड अमेरिका में। नेक्स्ट बात करेंगे, राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड का गठन किया गया है 4 अक्टूबर 2023 को। 4 अक्टूबर 2023 को हल्दी बोर्ड बना है और इसका जो उद्देश्य है 2023 तक, दो, 2030 तक भारत द्वारा हल्दी निर्यात एक बिलियन डॉलर तक पहुंचाने का इसमें लक्ष्य रखा गया है। 2030 तक कितना? एक बिलियन डॉलर पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। इस हल्दी बोर्ड का गठन इसीलिए किया गया है। और वर्तमान की बात करें तो भारत हल्दी का सबसे बड़ा उत्पादक भी है, सबसे बड़ा उपभोक्ता भी है और सबसे बड़ा निर्यातक भी है। फिर भी इसका जो निर्यात है हमें बढ़ाना है, क्योंकि जिस चीज़ में हम अच्छे होते हैं उसमें बेस्ट और करने की कोशिश करते हैं। तो एक बिलियन तक ये पहुंचाना है। इसके अलावा वैश्विक उत्पादन में भारत का हिस्सा कितना है? जितना भी उत्पादन होता है पूरे विश्व में उसका 75% हल्दी जो है भारत प्रोड्यूस करता है। और भारत के राज्यों में नंबर वन पे हल्दी महाराष्ट्र प्रोड्यूस करता है, उसके बाद फिर तेलंगाना है, फिर कर्नाटक है। हल्दी का प्रमुख जो बायो एक्टिव है, जिससे जो प्रेरक उत्प्रेरक कहा जाता है, जिसको जैविक उत्प्रेरक, वो है करक्यूमिनॉइड्स। ये पूछा जा सकता है स्टेटमेंट में UPPCS में। तो इसका जो प्रमुख जैविक जैव उत्प्रेरक है वो है करक्यूमिनॉइड्स, उसको कहा जाता है। हल्दी का कुल कौन सा है? तो जिंजीबरेसी कुल है, क्योंकि ये चर्चा में रहा इसलिए पूछा जा सकता है। नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 ये किससे संबंधित है? तो महिला आरक्षण से संबंधित है। 106वां संविधान संशोधन अधिनियम के तहत ये जो है लाया गया है। और यहाँ पर यहाँ पे अधिनियम की बात की जा रही है। अब विधेयक आ जाएगा तो 128वां ये विधेयक है। विधेयक उतना नहीं पूछा जाता लेकिन अधिनियम पूछा जाता है, तो 106वां ये संविधान संशोधन अधिनियम है। इसके तहत जो है लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं के लिए 33% जो है सीट आरक्षण की बात की गई है। और अभी तक केवल जो है पंचायत स्तर पर ही आरक्षण होता था, एक बटे तीन जो तैंतीस परसेंट आरक्षण होता था पंचायतों में, और वो होता था टू फोर्टी थ्री डी के तहत, आर्टिकल नंबर 243 डी के तहत जो है ये आरक्षण दिया जाता था। लेकिन अब लोकसभा और विधानसभा में भी इस अधिनियम के द्वारा, नारी शक्ति वंदन अधिनियम के द्वारा 33% आरक्षण होगा। और अब एक चीज़ और याद रखिए कि जो एस सी एस टी के लिए लोकसभा में 131 सीटें आरक्षित हैं पहले से, वो आर्टिकल नंबर 330 के तहत आरक्षित हैं। और ये जो है अतः इन वर्गों है तो 33% स्वतः ही महिलाओं के लिए हो जाएंगी। जो एस सी एस टी के लिए आरक्षित है इतनी, उसमें एक बटे तीन महिलाओं के लिए आरक्षित स्वतः ही हो जाएंगी, ये चीज़ अलग से उसमें है मेंशन। और ये जो विधेयक है नारी शक्ति, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत दिन से इसकी बात की जा रही थी, इसलिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाएगी। राष्ट्रपति के हस्ताक्षर इस पर कब हुए, ये विधेयक अधिनियम कब बन गया, तो 29 सितंबर को ये जो है अधिनियम बन गया था, ये नारी शक्ति वंदन अधिनियम। और वर्तमान की स्थिति की बात करें तो लोकसभा में वर्तमान स्थिति क्या है, वर्तमान में लोकसभा की 543 सीटों में से 181 महिलाओं के हेतु आरक्षित रहेंगी। और अब दो आंग्ल भारतीय नहीं है, नहीं तो 245 रहती। अब वर्तमान में जो स्थित हो जाएगी टोटल जो है 181 महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगी सीटें। और नए जो अनुच्छेद इसके तहत जोड़े गए हैं, ये जो अधिनियम है इसके तहत कौन-कौन से अनुच्छेद जोड़े गए हैं, तो 330 ए, 332 ए और 334 ए नए अनुच्छेद हैं, याद रखिएगा। 330 ए, 332 ए, 334 ए। आयुष्मान भव अभियान का शुभारंभ किया गया है 13 सितंबर 2023 को और इसको द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा गांधीनगर से इसका शुभारंभ किया गया है वर्चुअल माध्यम से, मतलब डायरेक्ट वहाँ जाके नहीं, वर्चुअली इसका जो है उद्घाटन शुभारंभ किया गया है आयुष्मान भव अभियान का। इसमें तीन घटक हैं, आयुष्मान आपके द्वार 3.0, आयुष्मान मेला और आयुष्मान सभा, ये तीन इसके घटक हैं। अगर पूछ लिया जाए एग्जाम में, क्योंकि काफ़ी दिन हो गया है तो हो सकता है ये क्वेश्चन ना आए, फिर भी एक बार देख लीजिए। उद्देश्य है इसका स्वास्थ्य सेवाओं में क्रांतिकारी परिवर्तन हेतु। और इसके बाद है एक आ, सांची में जो है, सांची जो है ये भारत का पहला सौर शहर बन गया है। अब पहला सौर शहर की यहाँ पर बात की जा रही है, गांव की नहीं। सांची जो है भारत का पहला सौर शहर बन गया है। और स्थान है कहाँ पे सांची है, तो रायसेन जिले में है, मध्य प्रदेश में। इसको जो है मध्य प्रदेश सरकार और आईआईटी कानपुर के बीच में इसमें समझौता हुआ है, उसी के द्वारा इसको डेवलप किया जा रहा है। मध्य प्रदेश सरकार से किसने समझौता किया है, आईआईटी कानपुर ने। और इसमें जो लक्ष्य रखा गया है कि नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का इसमें लक्ष्य रखा गया है। तो ये इतनी चीज़ें थी जो राष्ट्रीय वाले में थी। अब जो है अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs यहाँ से शुरू हो जाएगा। और ये सभी जितने भी नोट्स वगैरह हैं जो आई दृष्टि के हैं या फिर घटनासार वाले या बाकी के जो मंथली Current Affairs हैं, बाकी के जो हैंड रिटन नोट्स होते हैं सब्जेक्ट वाले, वो सब आपको UPPCS RO ARO और कंबाइंड पेड प्रूफ में मिल जाएंगे। ज्वाइन करने के लिए नंबर दिया गया है, इस पर आप कोई भी ग्रुप के लिए इस पर नंबर पर व्हाट्सएप करेंगे, UPPCS group detail, RO ARO या कंबाइंड ग्रुप डिटेल, तो आपको भेज दी जाएगी। उसको प्रॉपरली पढ़कर ज्वाइन कर सकते हैं, उसी में सभी चीज़ें हैं। Thank you so much for watching Breaktime Classes.